ना इधर ना उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। और क्या है आज की खबर, आप देखना शुरू कर चुके हैं News18 आपके पुनीत के साथ। तो सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि युद्ध रुकवा दिया गया, भारत की तरफ से युद्ध रुकवा दिया गया, भारत ने शांति की बात कही और जहां जंग चल रही थी वहां पर दोनों तरफ से शांति छा गई। लेकिन क्या ये इतना आसान है? क्या ये कोई ट्रैप तो नहीं है? बात दरअसल इसलिए आज हम कर रहे हैं क्योंकि zelenskyy की तरफ से यूक्रेन और रूस के बीच जो युद्ध चल रहा है उसमें यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की की तरफ से यह कहा गया है कि प्रधानमंत्री मोदी चाहें तो वो युद्ध को रुकवा सकते हैं, भारत इस मामले में शांति की पहल कर सकता है। भारत के पास वो क्षमता है, वो ताकत है कि भारत अगर शांति की बात करेगा तो ये युद्ध जो है ये रुक सकता है। दरअसल एक इंटरव्यू में zelenskyy की तरफ से ये सारी बातें कही गई हैं, लेकिन इसके अलावा क्या क्या कहा गया है ये भी एक बड़ा सवाल है। ये बड़ा सवाल इसलिए है क्योंकि zelenskyy ये कहते हैं कि भारत जो है उसकी आबादी बड़ी है, भारत सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, भारत की अगर अर्थव्यवस्था की बात की जाए तो अर्थव्यवस्था भी बड़ी है और भारत अगर चाहे तो ऐसा करवा सकता है। और वो देश जो केवल बात करते हों कि हम शांति चाहते हैं लेकिन इस मामले में कुछ ना करते हों तो यही माना जाएगा कि वो रूस के पक्ष में खड़े हैं। एक प्रकार से zelenskyy कहीं ना कहीं दबाव बनाने के खेल को रचना चाह रहे हैं, ऐसा नजर आता है। नजर यह भी आता है कि कहीं ना कहीं zelenskyy की तरफ से जो ये बयान दिया गया शायद ये उनके द्वारा कम और किसी और के द्वारा दिलवाया गया ज्यादा नजर आता है। भारत का रुख हमेशा से तटस्थ का रहा है, भारत किसी के पक्ष में खड़ा कभी नहीं रहा है। भारत हमेशा ये बात करता आया है कि रूस हो या यूक्रेन हो, साथ में आकर दोनों देश राजी हों तब भारत उसमें शांति के लिए भूमिका निभा सकता है। लेकिन इस बीच भारत हमेशा से मानवीय सहायता के लिए खड़ा रहा है, उपलब्ध रहा है और यूक्रेन में भी लगातार मानवीय सहायता भारत के द्वारा पहुंचाई जा रही है। लेकिन यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की की तरफ से जो बयान सामने आया उसके कई मायने हैं। दरअसल आपको बताएं कि हाल ही में ब्रिक्स सम्मेलन आयोजित हुआ और ब्रिक्स सम्मेलन आयोजित हुआ उसमें भारत की तरफ से भी इसमें हिस्सा लिया गया, प्रधानमंत्री मोदी पहुंचे हुए थे, इसमें चाइना भी मौजूद था, इसमें ब्राजील भी मौजूद था, रशिया में तो यह आयोजन हो ही रहा था।
तो ये जब ये सारा आयोजन हुआ, इसके बाद एक इंटरव्यू में zelensky से जब ये सवाल किया गया कि आप इस मामले में जो युद्ध चल रहा है इसमें भारत को किस तरीके से देखते हैं, तो उनकी तरफ से ये कहा गया कि भारत इसमें शांति की भूमिका निभा सकता है। लेकिन उनकी तरफ से क्या कहा गया, देखिए एग्जैक्टली मैं आपको बताता हूं। उनकी तरफ से यह कहा गया कि रूस और यूक्रेन संघर्ष के समाधान में जो लोग पहुंचे थे ब्रिक्स सम्मेलन में और मदद करने की बात कह, कह रहे थे, मेरी राय में वो रूस के समर्थक हैं। यानी कि कहीं ना कहीं zelenskyy ये कोशिश कर रहे हैं कि जो भी देश इसमें पहुंचे वो अपना पाला चुन लें, ऐसा बताने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन भारत किसी के पाले में कभी खड़ा नहीं रहा, चाहे वो रूस के पाले की बात हो या फिर पश्चिमी देशों के पाले की बात हो, यूरोपियन यूनियन की बात हो या अन्य देशों की बात हो। दरअसल आपको बता दें कि रूस का जब दौरा किया गया था प्रधानमंत्री के द्वारा जुलाई के महीने में, तब काफी आलोचना हुई थी। पत्रकारों ने इसकी आलोचना की थी पश्चिम के, इसके अलावा नेताओं ने आलोचना की थी। और ये तब हुआ था जब वॉशिंगटन में नाटो का सम्मेलन चल रहा था, तब उनका रूस दौरा हो रहा था, तो आलोचना तो हुई थी। लेकिन भारत की तरफ से एक साफ संदेश दिया गया कि हम हमारे निर्णय खुद लेते हैं, इसमें किसी का दबाव काम नहीं करता। ये एक साफ मैसेज चला गया। लेकिन जब जुलाई में प्रधानमंत्री मोदी ने दौरा किया था और putin को गले लगाया था, उसके बाद zelenskyy की प्रतिक्रिया क्या निकलकर सामने आई थी, उसको जरा आपको देखना चाहिए, समझना चाहिए और उसके ऊपर गौर करना चाहिए। वो लिखते हैं कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर उन्होंने लिखा था कि इससे बहुत ज्यादा निराशा हुई। विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र के नेता को एक ऐसे दिन पर मॉस्को में दुनिया के सबसे खूनी अपराधी को गले लगाते देखना शांति के प्रयासों के लिए बहुत बड़ा झटका है। नाटो की बैठक चल रही थी, यह तो हमने आपको बता दिया। इसके बाद क्या हुआ कि इसके बाद अगस्त का महीना आया। अगस्त के महीने में प्रधानमंत्री मोदी पहुंच गए यूक्रेन, zelenskyy से मिले, उन्हें भी गले लगाया, मानवता की बात की, शांति की भी बात की और कहा कि उन्होंने जब putin से मुलाकात की थी तो आंखों में आंखें डालकर कहा था कि यह समय युद्ध का नहीं है। उन्होंने भरोसा भी दिलाया था कि शांति के लिए जो भी भारत की भूमिका होगी उसे निभाने के लिए भारत पूरी तरह से तैयार है और हम आपको भरोसा दिलाते हैं कि मानवीय दृष्टिकोण से जिस प्रकार की भी मदद भारत कर सकता है उसको हमेशा वो करता रहेगा, करता आया है और उसके लिए हमेशा से तैयार है। दरअसल zelenskyy की तरफ से जब ये बयान आता है तो क्या भारत को इस मामले में पहल कर देनी चाहिए? वैसे आपको यह भी बताएं कि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin की तरफ से भी बयान आया था, उन्होंने लेकिन कहा था कि ब्राजील हो, चाइना हो या भारत हो, वो चाहें तो इस मामले में शांति के लिए बात कर सकते हैं। खासतौर पर उन्होंने भारत और चाइना का जिक्र किया था। भारत में बैठक हो सकती है, ये यूक्रेन में भी कहा गया था, यूक्रेन के राष्ट्रपति ने भी कहा था और दूसरी तरफ रशिया ने भी इस पर भरोसा जताया था। लेकिन क्या भारत को इस पचड़े में पड़ना चाहिए क्या? क्योंकि ऐसा लगता है कि पश्चिम बनाम पूर्व करने की कोशिश रूस के राष्ट्रपति Putin भी करते हुए नजर आ रहे हैं और zelensky भी ऐसा ही शायद कुछ करने की कोशिश में नजर आ रहे हैं। हो सकता है कि उनकी, उनके द्वारा जो ये बयान दिया गया वो कहीं ना कहीं किसी और के द्वारा दिलवाया गया हो भारत को किसी एक पक्ष में, क्योंकि देखिए भारत की अगर हम जियोपॉलिटिक्स सिचुएशन पर नजर डालें तो भारत की सिचुएशन जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। भारत सबसे बड़ा बाजार है, भारत की अर्थव्यवस्था लगातार ऊंचाई पर पहुंच रही है, भारत की आबादी सबसे ज़्यादा है, भारत का लोकतंत्र दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र कहा जाता है और भारत की बात आज पूरी दुनिया में या भारत का रुख जो है आज पूरी दुनिया में बहुत अहमियत रखता है और पूरी दुनिया इस बात को बहुत अच्छे तरीके से समझती है। लेकिन शायद ये नहीं समझती कि भारत हमेशा से तटस्थता के रूप में नजर आया है। भारत के संबंध iran से भी हैं तो भारत के संबंध Israel से भी उतने ही अच्छे हैं। भारतीय प्रधानमंत्री फिलिस्तीन भी जाते हैं तो वो Israel का भी दौरा करते हैं। भारतीय प्रधानमंत्री अगर यूक्रेन जाते हैं तो वो रूस का भी दौरा करते हैं। तो भारत की तरफ से हमेशा से ये कहा जाता रहा है कि हम दोस्ती निभाने के लिए हमेशा तैयार हैं, हम शांति शांति की बात हमेशा से करते नजर आए हैं और हम शांति की बात हमेशा से करते रहेंगे। ये भारत की तरफ से हमेशा से कहा जाता रहा है। लेकिन यूक्रेन के राष्ट्रपति की तरफ से जो ये बयान निकलकर सामने आया, इसके कई मायने निकाले जा रहे हैं। zelensky कह रहे हैं कि मोदी Putin से कहकर रूस के कब्जे से एक हजार यूक्रेनी बच्चों को छुड़वा दें। सबसे बड़ी बात यह है कि zelensky ने यह भी कहा है कि मोदी वास्तव में आबादी, अर्थव्यवस्था, असर, प्रभाव के लिहाज से एक विशाल देश के प्रधानमंत्री हैं, यानी कि वो भी जानते हैं। लेकिन क्या इतनी लाग लपेट और बहुत अच्छी और बढ़ाई की बातें करने वाले अगर zelensky ये सारी बातें कर रहे हैं तो क्या भारत को इसमें जाना चाहिए, इस मामले में पड़ना चाहिए? क्योंकि zelensky की तरफ से कहीं ना कहीं ये कोशिश है कि भारत या ब्रिक्स के देश जो हैं, जो वाकई में अगर शांति चाहते हैं तो वो रूस पर पहले ही प्रतिबंध कई जगहों से लगे हुए हैं और अगर भारत भी प्रतिबंध लगाता है और रूस से जो सौदे हो रहे हैं उसके ऊपर प्रतिबंध लगाता है, तो रूस कहीं ना कहीं कमज़ोर इससे होगा और उसके ऊपर ये दबाव बनेगा कि वो युद्ध को शांत करवा दे। एक पहलू इसमें और है और वो पहलू है अमेरिकी चुनाव। दरअसल america में चुनाव चल रहे हैं और america के चुनाव जो हैं बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे तो नतीजे भी आएंगे। और अभी joe biden वहां के राष्ट्रपति हैं, जबकि अगर ट्रंप वहां पर राष्ट्रपति बन जाते हैं तो खबरें ये भी हैं या कहीं ना कहीं यूक्रेन के राष्ट्रपति को इस बात का डर भी सता रहा है कि जो मदद america की तरफ से मिल पा रही है उसके ऊपर ब्रेक लग सकता है। ऐसे में यूक्रेन को आने वाले दिनों में काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। और ऐसे में अब यूक्रेन की नज़र भारत पर है कि वो भारत को किसी भी तौर पर इसमें शामिल कर ले। लेकिन एक चीज़ और है और वो चीज़ जो है वो zelensky की तरफ से अगर कही जाती है तो उसमें आप समझिए कि ये इस लाइन को मैं अगर कह रहा हूं तो इसके बहुत ज़्यादा मायने हैं, क्योंकि zelensky कहते हैं कि निश्चित रूप से भारत और मोदी यूक्रेन और रूस के बीच शांति वार्ता करवा सकते हैं, लेकिन ये हमारे दृष्टिकोण के मुताबिक यानी कि यूक्रेन के नजरिए के मुताबिक होना चाहिए। यहां पर वो शर्त रख रहे हैं और वो कह रहे हैं कि क्योंकि हमारी जमीन पर युद्ध लड़ा गया, तो क्या भारत इन शर्तों के बीच इस इस शांति के लिए प्रयास करे? क्या रूस की तरफ से जो कोशिश की जा रही है भारत उसमें शामिल हो जाए? क्योंकि रूस की तरफ से कहीं ना कहीं ये कोशिश ब्रिक्स के माध्यम से भी कहीं ना कहीं ये कोशिश जो है नए देश इसमें जो शामिल किए गए उसकी तरफ से भी ये कोशिश हो रही है कि वो अपने पाले में ज्यादा से ज्यादा देशों को खड़ा कर ले। दूसरी तरफ नेटो तो है ही जो कि यूक्रेन के साथ में खड़ा हुआ नजर आ रहा है। तो क्या ये एक पूरी पॉलिटिक्स है और पूरी ये ये जो जियो पॉलिटिक्स हो रही है इसमें क्या भारत को खींचने की कोशिश की जा रही है जानबूझ करके और किसी एक पाले में करने की कोशिश की जा रही है, भले ही बात शांति की हो रही हो? और भारत की तरफ से तो साफ कर दिया गया है कि हम शांति के लिए पहल के लिए तैयार जरूर हैं, लेकिन बशर्ते, भारत की शर्त यही है कि दोनों पक्ष आमने सामने बैठने के लिए तैयार हों तब। तो अब देखना होगा कि इस मामले में आगे क्या कुछ निकलकर सामने आता है, क्योंकि यूक्रेन के राष्ट्रपति कह रहे हैं, इसके पहले रूस के राष्ट्रपति भी ये बात कह चुके हैं। भारत की क्या भूमिका होगी? हालांकि भारत हमेशा से तटस्थ रहा है, वो किसी एक पक्ष में नहीं रहा, लेकिन दूसरी तरफ यह हमेशा से कहता रहा है वसुधैव कुटुंबकम, यानी कि ये पूरी दुनिया जो है, ये पूरी धरती जो है, ये हमारा घर है और घर के सदस्यों को मिलजुल कर रहना चाहिए। धन्यवाद।